Hello everyone, आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। तो आज is video में हम ba program 4th semester का major history का unit 1 का जो आपका टॉपिक है साइंटिफिक रेवोल्यूशन विद enlightenment, इसके बारे में पढ़ेंगे। तो प्रीवियस वीडियोस में हमने साइंटिफिक रेवोल्यूशन क्या था, कौन-कौन सी फील्ड में रेवोल्यूशन आया, कौन-कौन से इन्वेंशंस हुए, ये सब कुछ डिस्कस किया था। आज is video में हम पढ़ेंगे enlightenment के बारे में, जिसे हिंदी में gyanoday कहा जाता है। तो gyanoday का क्या मतलब है, वैज्ञानिक क्रांति का gyanoday से क्या संबंध था, gyanoday की शुरुआत कैसे हुई, इसका क्या प्रभाव पड़ा, ये सब कुछ हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा ताकि कोई भी कॉन्सेप्ट छूटे ना। एंड अगर आपने अब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आपको टाइम से मिलती रहे। तो चलिए जानते हैं gyanoday के बारे में कि कैसे वैज्ञानिक क्रांति ने gyanoday को प्रभावित किया। तो अगर हम gyanoday का इतिहास देखें तो gyanoday जो था ये वैज्ञानिक क्रांति के बाद हुआ, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं है कि पहले gyanoday हुआ हो, मतलब कि पहले enlightenment हुई हो फिर क्रांति आई हो, नहीं, पहले वैज्ञानिक क्रांति आई थी then gyanoday की शुरुआत हुई। इसलिए ये कहा जाता है कि वैज्ञानिक क्रांति जो है इसका इतिहास gyanoday से पहले का था। हालांकि ये दोनों संबंधित हैं, इंटर रिलेटेड है, लेकिन फिर भी हम इन दोनों को सिमिलर नहीं कह सकते क्योंकि इनमें कुछ डिफरेंस है, ठीक है। काफ़ी समय तक ये बोल सकते हैं कि लंबे समय तक विज्ञान तथा ज्ञान के क्षेत्र में कैथोलिक चर्च जो था उसी का नियंत्रण था। मतलब कि कैथोलिक चर्च कंट्रोल करता था हर चीज़ को, नॉलेज पर भी कैथोलिक चर्च का कंट्रोल था, साइंस पर भी। फिर मध्य युग में कुछ वैज्ञानिक आए, ऐसे वैज्ञानिक आए जिन्होंने नई नई थ्योरीज दी, नए नए सिद्धांत दिए, जिस सिद्धांत को जानकर लोगों को एकदम से ये लगा कि अब तक उन्हें जो पता था वो गलत था। मतलब कि कुछ ऐसे वैज्ञानिक आए जिनकी बातों ने लोगों के, मनुष्य के मस्तिष्क पर गहरा प्रभाव डाला, ठीक है। एंड इसी ने gyanoday यानी कि enlightenment के प्रोसीजर को, gyanoday की प्रक्रिया को और भी ज़्यादा विकसित किया, ठीक है। वैज्ञानिक क्रांति के दौरान वैज्ञानिक पद्धति के विकास ने मनुष्य को अन्वेषण तथा प्रयोग करने के लिए प्रोत्साहित किया तथा उसे नए ज्ञान की ओर अग्रसर किया। जब वैज्ञानिक क्रांति हुई, जब लोगों ने देखा कि अलग-अलग फील्ड में इन्वेंशंस हो गए हैं, खगोल के क्षेत्र में आविष्कार हो गए हैं, गणित के क्षेत्र में आविष्कार हो गए हैं, ठीक है, मानव विज्ञान के क्षेत्र में आविष्कार हो गए हैं, तो लोगों को रियलाइज़ हुआ कि उनको भी नई नई खोज करनी चाहिए, ठीक है। तो इस तरीके से जो मनुष्य था उसका ध्यान अन्वेषण की ओर गया, मतलब कि डिस्कवरीज की ओर गया। लोगों ने सोचा कि वो भी किसी न किसी चीज़ के ऊपर प्रयोग करें, कोई ना कोई नई चीज़ डिस्कवर करें, ठीक है। अब लोगों ने अपने आसपास चीज़ों को देखना शुरू किया, समझना शुरू किया कि कुछ हो गया है तो क्यों हो गया, कुछ नहीं हो गया है कि तो क्यों नहीं होगा, ठीक है। कोई चीज़ हो गई है तो उसके पीछे का कारण क्या है, ठीक है। लोगों ने एक्सपेरिमेंट करने शुरू कर दिए, प्रयोग करने शुरू कर दिए कि अगर ये किया जाए तो क्या होगा, ठीक है। एंड जो मनुष्य था उसने यात्राएँ करनी शुरू की, लोगों ने एक जगह से दूसरी जगह पर जाना शुरू किया ताकि दूसरी जगह के वातावरण से भी कुछ ना कुछ नया सीखा जा सके। अगर हम वैज्ञानिक क्रांति की बात करें तो वैज्ञानिक क्रांति जो थी इसका टाइम पीरियड सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी का था। वैज्ञानिक क्रांति एक आंदोलन था एक तरीके से, जिसने मनुष्य के सोचने के तरीके में पूरी तरीके से बदलाव कर दिया और लोगों का जो वे ऑफ थिंकिंग था, मतलब कि सोचने का जो तरीका था, वो भी बदलने लगा। लोगों की जो थिंकिंग थी वो मॉडर्न हुई, आधुनिक सोच को लोगों ने अपनाया, लोगों की सोच में आधुनिकता आई, ठीक है। एंड ये जो वैज्ञानिक क्रांति हुई थी ये हुई थी सत्रहवीं से सोलहवीं से सत्रहवीं शताब्दी तक, मतलब कि सिक्सटीन से सेवनटीन सेंचुरी के बीच का टाइम पीरियड जो था उसमें जो वैज्ञानिक क्रांति थी वो अपनी चरम सीमा पर थी। लेकिन अगर हम gyanoday की बात करें तो gyanoday का टाइम पीरियड अठारहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी माना जाता है, मतलब कि एटीन्थ से नाइनटीन सेंचुरी माना जाता है। ये माना जाता है कि अठारहवीं से उन्नीसवीं शताब्दी के बीच में ही gyanoday आया था। तो इसलिए आप देखकर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि gyanoday जो था वो वैज्ञानिक क्रांति के बाद हुआ, ठीक है। एंड जब gyanoday हुआ तो कैथोलिक चर्च तथा राजशाही का जो प्रभाव था वो कम हो गया। अब जो लोग थे वो कैथोलिक चर्च पर कम विश्वास करने लग गए, ठीक है। अब लोगों को ये रियलाइज़ हो गया कि वो कैथोलिक चर्च के द्वारा कही गई हर बात का आंख मूंद कर विश्वास नहीं करेंगे, बल्कि वो लॉजिक पूछेंगे, ठीक है। इसके अलावा इसने विज्ञान को धर्मशास्त्र व दर्शन से अलग कर दिया, नए विज्ञान के विकास को बढ़ावा मिला। चलिए अब यहाँ पर देखते हैं, कई लोग वैज्ञानिक क्रांति तथा gyanoday को एक मानते हैं, इसी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा भ्रमित हो जाते हैं, कंफ्यूज हो जाते हैं। बट हालांकि कुछ हद तक ये दोनों सेम हैं, लेकिन ये दोनों कम्प्लीटली हम इन दोनों को सिमिलर नहीं कह सकते। हम ये नहीं बोल सकते कि वैज्ञानिक क्रांति ही gyanoday था, क्योंकि वैज्ञानिक क्रांति एक अलग प्रोसीजर था, gyanoday एक अलग प्रोसीजर था, ठीक है। इनका टाइम पीरियड भी अलग था। वैज्ञानिक क्रांति gyanoday से पहले हुई थी, ठीक है। पहले वैज्ञानिक क्रांति आई, उसके बाद gyanoday यानी कि enlightenment हुआ। इसके अलावा वैज्ञानिक क्रांति जो थी उसी को gyanoday के उद्भव का बड़ा कारण माना जाता है। ये माना जाता है अगर वैज्ञानिक क्रांति नहीं हुई होती तो gyanoday भी नहीं होता, ठीक है। वैज्ञानिक क्रांति के परिणाम स्वरूप विज्ञान, दर्शन, धर्मशास्त्र में काफ़ी ज़्यादा नई नई तकनीकें आई, ठीक है। इस क्रांति की विशेषता थी भौतिकी, गणित, खगोल विज्ञान, जीव विज्ञान के क्षेत्र में प्रगति हुई। अगर हम वैज्ञानिक क्रांति की बात करें तो वैज्ञानिक क्रांति के दौरान भौतिकी, गणित, खगोल विज्ञान, जीव विज्ञान के क्षेत्र में प्रगति हुई, नए नए आविष्कार हुए, नई नई खोजें की गई। कैथोलिक चर्च का प्रभाव कम हो गया, ठीक है। And Galileo Galilei, Copernicus, Isaac Newton, ये कुछ अग्रणी व्यक्ति थे जिन्होंने वैज्ञानिक क्रांति में बहुत ही मुख्य भूमिका निभाई, ठीक है। जब भी वैज्ञानिक क्रांति का नाम लिया जाता है तो इनका नाम भी ज़रूर लिया जाता है क्योंकि इन्होंने वैज्ञानिक क्रांति के पीछे बहुत बड़ी भूमिका निभाई थी। तो अभी हमने जाना वैज्ञानिक क्रांति के बारे में। चलिए अब देखते हैं वैज्ञानिक क्रांति के कंपैरिजन में gyanoday क्या था। तो gyanoday जो था ये प्रबोधन था एक तरीके से। gyanoday मतलब कि जब लोगों को ज्ञान आ गया कि क्या सही है क्या नहीं, ठीक है। जब लोगों को रियलाइज़ हुआ कि जो चर्च, कैथोलिक चर्च उनको बोल रही है वो सही है या नहीं। इसके अलावा लोगों ने प्रश्न पूछना शुरू किया। जो gyanoday का समय था वो प्रबोधन से संबंधित था, ठीक है। ये एक तरीके का बौद्धिक आंदोलन था जिसमें मनुष्य की बुद्धि का विकास करने का प्रयास किया गया, ठीक है। सत्रहवीं सदी के अंत से उन्नीसवीं सदी की शुरुआत तक ये आंदोलन चला था, ठीक है। इसमें तर्क, व्यक्तिवाद, संशयवाद इन विषयों पर जोर दिया, ठीक है। व्यक्तिवाद का मतलब होता है कि ये मानना कि जो व्यक्ति है वो केंद्र है यूनिवर्स का, ब्रह्मांड का, एंड व्यक्ति जो है वो चाहे तो अपना जो भविष्य है वो खुद संवार सकता है, ठीक है। Man is the master of his own fate, ठीक है। मतलब कि मनुष्य जो है वो अपने भाग्य का खुद निर्माण कर सकता है। तो ये व्यक्तिवाद का सिद्धांत था कि जो भी किया जाए वो व्यक्ति को केंद्र में कर किया जाए। तर्क का मतलब है कि जो भी कैथोलिक चर्च उस समय उनसे बोल रही थी लोगों से, उसके ऊपर तर्क किया जाए, लॉजिक पूछा जाए उस चीज़ का, ठीक है। संशयवाद मतलब कि इस चीज़ पर जोर दिया गया कि किसी भी बात पर ऐसे विश्वास नहीं करना है, संशय की भावना विकसित करनी है, ठीक है। तो gyanoday के दौरान ये तीन बहुत ही अहम मुद्दे थे, अहम विषय थे जिन पर जोर दिया गया था, ठीक है। एंड देववाद जो था वो भी gyanoday का ही एक उत्पाद था, मतलब कि gyanoday के दौरान ही देववाद जो थ्योरी थी उसका जन्म हुआ, उद्भव हुआ, ठीक है। देववाद का मतलब है कि ईश्वर जो है वो ब्रह्मांड को बिना किसी अलौकिक हस्तक्षेप के प्राकृतिक नियम के अनुसार संचालित करने की अनुमति देता है। तो ये जो सिद्धांत था देववाद का, ये भी gyanoday के फलस्वरूप ही आया था। इसके अलावा इसके दौरान कुछ और भी महत्वपूर्ण चीज़ें थी जिस पर फोकस किया गया, जैसे सहिष्णुता, धार्मिक स्वतंत्रता, सीमित सरकार, मानवाधिकार, ठीक है, ये सभी gyanoday से जुड़े हुए विषय थे, ठीक है। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए gyanoday से जुड़े विषय कौन कौन से थे। तो सहिष्णुता, धार्मिक स्वतंत्रता, सीमित सरकार, मानवाधिकार, इन सब पर भी gyanoday के दौरान यानी कि enlightenment के दौरान जोर दिया गया, लोगों ने इन सब पर फोकस किया। तो इसी के साथ हमारा unit 1 का टॉपिक कंप्लीट होता है, साइंटिफिक रेवोल्यूशन एंड enlightenment, ठीक है। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें एंड वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के पास। Thank you for watching this video, thank you very much.